Hello friends, welcome to crazy GkTrick. दोस्तों, आज के सेशन में हम 23 नवंबर 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे। साथियों, कुछ दिनों तक मैं बाहर हूँ, इसलिए आपको वीडियो इस फॉर्मेट में मिलेगा। मैं आपको फेस कैम वीडियो कुछ दिनों में दूंगा, तब तक के लिए आपको वीडियो इस फॉर्मेट में दिया जाएगा। तो पहला प्रश्न ये रहा, हाल ही में नसीम अल बहर 2022 का जो अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ है? तो ये किस देश के बीच में शुरू हुआ है? भारत और ओमान के बीच में ये अभ्यास शुरू हुआ है। साथियों, भारतीय और रॉयल ओमान नौसेना के बीच में ये जो अभ्यास है इसका थर्टीन्थ एडिशन 20 नवंबर 2022 को ओमान के तट पर शुरू हुआ है। नसीम अल बहर नौसैनिक अभ्यास कब से शुरू किया गया है? 1993 में, और इसका आखिरी एडिशन 2019 में गोवा में आयोजित किया गया था। देखिए, यहाँ पे बात हमने ओमान की की है, तो ओमान की कैपिटल देखिए आप, ओमान की कैपिटल मस्कट है। थियाजिन बिन हैथम इसके युवराज हैं। सुल्तान कौन है? हैथम बिन तारिक है। ओमान जो है बात करें दोस्तों, तो ये देखिए ओमान की लोकेशन आप यहाँ पर देखिए, ये ओमान है। यहाँ पर देखिए आप ईरान है, ये कतर है, ये बहरीन है, सऊदी अरब है, ये यमन है और यूएई है। यहाँ पर पाकिस्तान की लोकेशन है। तो ओमान जो है ये अरब प्रायद्वीप के अंतर्गत आता है और पूर्व दक्षिण में स्थित एक मुस्लिम कंट्री है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है सल्तनत ओमान नाम से जाना जाता है। देखिए, यहाँ पे युद्ध अभ्यास की बात आई है तो भारत और जिन जिन देशों के बीच में प्रमुख युद्ध अभ्यास होते हैं उसे हम डिस्कस करेंगे। तो भारत और अमेरिका के बीच में तीन याद रखिएगा, वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास और टाइगर ट्रम्प एक्सरसाइज। भारत और फ्रांस के बीच में होता है गरुण, वरुण और शक्ति। भारत और ब्रिटेन के बीच में होता है अजय वारियर, कोंकण और इंद्रधनुष। भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है बोंगो सागर और संप्रीति युद्ध अभ्यास। भारत और जापान के बीच में सैन्य मैत्री, धर्म गार्जियन और जिमेक्स होता है। भारत और नेपाल के बीच में सूर्य किरण युद्ध अभ्यास और इंद्र युद्ध अभ्यास भारत और रूस के बीच में, समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया और मैत्री युद्ध अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में। साथियों, आप पढ़ रहे हैं 23 नवंबर 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs और मैं हूं raja gupta. मैं आप सभी को Current Affairs पढ़ाता हूं। लास्ट में हम स्पेशल स्टैटिक जीप के सब्जेक्ट को डिस्कस करेंगे। इस क्लास की जो फॉर्मेट है 25 से 30 मिनट की क्लास है। Daily Current Affairs का यहाँ पर टेस्ट भी होता है, तो पूरे सेशन को बहुत ही ध्यान से मन लगा करके सुनिएगा। इसकी पीडीएफ हमारे application पर मिल जाएगी।
दोस्तों, संघर्ष और तकलीफ ना हो तो क्या मजा है जीने में, तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। हाल ही में संगाई उत्सव मनाया गया, तो किस राज्य में संगाई उत्सव मनाया गया? तो संगाई उत्सव जो है फ्रेंड्स मणिपुर राज्य में मनाया गया है। भारत के टूरिज्म मिनिस्टर कौन है? जी किशन रेड्डी। इन्होंने 21 नवंबर 2022 को मणिपुर के बिष्णुपुर जिले के मोइरांग खुनो में मणिपुर का सबसे बड़ा पर्यटन उत्सव संगाई उत्सव का उद्घाटन किया है। ये कब से कब तक चलेगा? 21 से लेकर 30 नवंबर तक चलेगा, इसका आयोजन किया जाएगा। देखिए, इसकी शुरुआत 2010 में हुई है और इस क्षेत्र में संगाई के रूप में लोकप्रिय शर्मीले और कोमल हिरण की विशिष्टता को उजागर किया जाता है। संगाई हिरण की एक दुर्लभ प्रजाति है जो कहाँ पर पाई जाती है? मणिपुर में, और मणिपुर का राज्य पशु भी है। 2022 की थीम याद रखिएगा, एकता का त्यौहार। मणिपुर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट महोत्सव मनाए जाते हैं, उसे भी डिस्कस करते हैं, जैसे कि चुम्फा तांगखुल नागाओं का त्यौहार, चिराओबा मणिपुर नववर्ष माना जाता है, लुई नगाई नी, याओसांग, गंग नगई, ये सारे महत्वपूर्ण मणिपुर के त्यौहार हैं। मणिपुर की बात करें तो ये नॉर्थ ईस्ट में आता हमारा एक स्टेट है, इसकी कैपिटल इम्फाल है। प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं ला गणेशन। देखिए मणिपुर की लोकेशन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मणिपुर की आप लोकेशन देख सकते हैं। ऊपर नागालैंड आता है, नीचे मिजोरम आता है, इधर असम आता है, इधर से म्यांमार है। तो इस प्रकार से मणिपुर राज्य जो है अपने नेबरिंग स्टेट्स, अपने नेबरिंग कंट्री से जुड़ा हुआ है। दोस्तों 21 नवंबर का टेस्ट हुआ था और 21 नवंबर के टेस्ट में यहाँ पर टॉपर हैं ऋषि बंद, दूसरे हैं बिशंबर सिंह, तीसरे हैं लालू, चौथे हैं सीकू और पांचवें हैं जीवन। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आप सभी का, आप टॉप फाइव रैंक पर हैं। यहाँ पर हजारों बच्चे इस पर टेस्ट देते हैं और ये रैंक आप सभी की रही। दोस्तों ये जो टेस्ट है हमारे Crazy GkTrick application पर होता है। प्ले स्टोर पर जाकर के आप सीजीटी को आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही खोलेंगे तो यहाँ पर आपको Daily Current Affairs का सेक्शन मिलेगा, यहाँ पर वीडियो, पीडीएफ और क्विज तीनों चीज़ें मिल जाएंगी। हाल ही में किस देश में 18 वर्ष की मतदान आयु को भेदभावपूर्ण बताया गया है? यानी दोस्तों ये न्यूजीलैंड में हाल ही में ऐसा हुआ है। जैसे हमारे भारत में 18 वर्ष का जो वोटिंग राइट्स है दिया जाता है, न्यूजीलैंड इसे 16 वर्ष करने वाला है। जो न्यूजीलैंड का सुप्रीम कोर्ट है इसने 21 नवंबर 2022 को एक फैसला दिया है और बताया है कि देश की जो वर्तमान मतदान आयु है 18 साल भेदभावपूर्ण है। न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर कौन है? इनका नाम है जसिंडा आर्डन। इन्होंने कहा है सरकार 16 साल की उम्र करने के लिए कानून का मसौदा यानी ड्राफ्ट तैयार करेगी।
दुनिया में जितने भी देश हैं वहाँ पर अधिकतम 18 वर्ष पूरे होने के बाद ही किसी भी सिटीजन को वोटिंग देने का अधिकार होता है। भारत में आर्टिकल 326 में वोटिंग देने का अधिकार दिया गया है। 18 साल की आयु पूरी करने के बाद कोई भी महिला और पुरुष वोट दे सकते हैं। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर 16 साल तक का वोटिंग देने का अधिकार है, जैसे Brazil, Ecuador, Austria, Cuba। Bharat में मतदान की आयु 1950 में जब संविधान की घोषणा हुई थी तब 21 वर्ष थी। हालांकि सिक्सटी वन अमेंडमेंट किया गया 1988 में और मतदान की आयु घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर न्यूजीलैंड की बात करेंगे तो न्यूजीलैंड जो है ये दक्षिण प्रशांत महासागर में एक द्वीपीय देश है। न्यूजीलैंड के स्वदेशी लोगों को माओरी कहा जाता है। न्यूजीलैंड में जो मुद्रा इस्तेमाल की जाती है न्यूजीलैंड डॉलर, और वेलिंगटन यहाँ की कैपिटल है। न्यूजीलैंड जो है अपने उड़ान रहित पक्षी कीवी के लिए जाना जाता है और यहाँ की जो इकोनॉमी है भेड़ पालना पर निर्भर करती है। 1642 में डच खोजकर्ता एबल जानसन ने इसकी खोज की थी। ये है न्यूजीलैंड की लोकेशन। हाल ही में भारत और न्यूजीलैंड का मैच भी हुआ है, आप सभी को पता है क्रिकेट मैच भी हो रहा है। भारत का सबसे बड़ा उर्वरक आपूर्तिकर्ता कौन सा देश बना है? तो भारत का सबसे बड़ा उर्वरक फर्टिलाइजर सप्लायर बना है रशिया। अभी हाल ही में रशिया भारत का सबसे बड़ा पेट्रोलियम सप्लायर भी बना है। 2022-23 के फाइनेंशियल ईयर्स में जो पहला छमाही है इसमें चीन की जगह भारत के लिए उर्वरक का सबसे बड़ा जो सप्लायर बना है वो बना है रूस। रूस और यूक्रेन का युद्ध हो रहा है, जिसकी वजह से जो ग्लोबल जो फर्टिलाइज़र कीमत है वो बढ़ गई है और पश्चिमी देश जो है रूस पर बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगाए हुए हैं और वो उर्वरक खरीदने से इनकार कर रहे हैं। इस वजह से रूसियों ने भारत को भारी छूट दी है और अपने उर्वरक की पेश भारत को की है। भारत ने रूसी उर्वरकों को खरीदने की जो मांग है उसको स्वीकारा है और भारत ने रूसी उर्वरक की खरीदारी बढ़ा दी है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। हाल ही में बाबू मढ़ी का निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थे? तो बाबू मढ़ी का संबंध फुटबॉल से था, अभी हमारे बीच में नहीं रहे। ये पूर्व भारतीय फुटबॉल कप्तान थे बाबू मढ़ी। 1980 के दशक में भारतीय फुटबॉल टीम के ये अभिन्न अंग भी थे। बाबू मढ़ी ने 1984 के नेहरू कप के दौरान कोलकाता में अर्जेंटीना के खिलाफ भारत के लिए अपना पहला मैच खेला था। दोस्तों हाल ही में जितने भी महत्वपूर्ण निधन हुए हैं आइए इसे भी रिवाइज कर लेते हैं।
हाल ही में तेलुगु फिल्म सुपरस्टार कृष्णा गारू का निधन हुआ है। भारत के बास्केटबॉल दिग्गज प्लेयर अब्बास मुंतसिर का निधन हुआ है। 85 इयर्स के प्रसिद्ध मैथमेटिशियन आर एल कश्यप का निधन हो गया है। भारत के सबसे पहले मतदाता श्याम शरण नेगी का निधन हुआ है। सेवा संस्था की संस्थापक एला भट्ट का निधन हुआ है। बिरजू शाह भारतीय मुक्केबाज थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अभिजीत सेन प्रख्यात अर्थशास्त्री थे। और झारखंड के पूर्व राज्यपाल कौन थे? सिबते रजी, इनका भी निधन हो गया है। और के एन सिंह सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों, आज की नॉलेज फैक्ट्री में अक्टूबर महीने के महत्वपूर्ण दिवस को रिवाइज करने वाले हैं। आइए एक एक करके सारे महत्वपूर्ण दिवस को देखते हैं। तो 1 अक्टूबर को मनाया जाता है वृद्ध व्यक्ति का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को, वर्ल्ड नेचर डे 3 अक्टूबर को, वर्ल्ड टीचर्स डे 5 अक्टूबर, वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर, वर्ल्ड पोस्ट डे 9 अक्टूबर, इंटरनेशनल गर्ल्स डे 11 अक्टूबर, विश्व गाठिया दिवस 12 अक्टूबर और विश्व मानक दिवस 14 अक्टूबर। 17 अक्टूबर को गरीबी को कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है और विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को। संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को, विश्व बचत दिवस 30 अक्टूबर को और 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। हाल ही में हरकिरीत सिंह, इनका हा, ये हाल ही में नियुक्त किए गए हैं हरकिरीत सिंह, ये किस देश के ब्रैम्पटन शहर के डिप्टी मेयर नियुक्त किए गए हैं? तो दोस्तों ये कनाडा में, कनाडा में ब्रैम्पटन शहर के डिप्टी मेयर हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। कनाडा में ओंटारियो प्रोविंस के ब्रैम्पटन शहर के हरकिरीत सिंह की नियुक्ति की गई है और ये पहले पगड़ीधारी सिख डिप्टी मेयर बने हैं। साथियों, कनाडा की बात करें तो कनाडा एरिया वाइज रूस के बाद दूसरा सबसे बड़ा कंट्री है और ये नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में आता है। सबसे सबसे ज़्यादा, सबसे लंबी इसकी जो कोस्ट है, सबसे ज़्यादा तटीय सीमा है। तो दोस्तों सबसे लंबी भूमि सीमा है 8890 किलोमीटर। कोस्ट आप नहीं बोल सकते, इसे बोल सकते सबसे लंबी बाउंड्री वाला देश जो है वो है कौन सा? कनाडा है, 8890 किलोमीटर। और दोस्तों 49 डिग्री जो पैरेलल लाइन है ये कनाडा और अमेरिका के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। इसकी कैपिटल ओटावा है और कैनेडियन डॉलर यहाँ की करेंसी है। प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडो।
देखिए ये कनाडा की लोकेशन आप देख पा रहे हैं, ये कनाडा की लोकेशन है, ये यूएसए है और ये है मैक्सिको। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से हाल ही में उमा शर्मा जी को सम्मानित किया गया है। दोस्तों उमा शर्मा कौन है? ये प्रख्यात कथक नृत्यांगना है उमा शर्मा। इन्हें भारतीय शास्त्रीय संगीत व नृत्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए पुरस्कृत किया गया है। दोस्तों इसके अलावा और भी महत्वपूर्ण पुरस्कार 2022 में दिए गए हैं, आइए इसे भी डिस्कस करते हैं। तो पत्रकार दानिश मंजूर भट्ट को कोविड नाइन्टीन राहत प्रयासों के लिए जयपुर फुट यूएसए पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों खालिद जावेद को 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार मिला है। दलाई लामा को गांधी मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और भारत को फैमिली प्लानिंग के लिए एक्सेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। केरल पर्यटन ने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड जीता है। फ्रांका मा ई सुलेम योंग ने यूनेस्को मदन जीत सिंह पुरस्कार 2022 का संस्करण जीता है। दोस्तों अगला प्रश्न रहा, शत्रुनाश अभ्यास ये भारतीय सेना की किस कमान के द्वारा किया गया है? तो शत्रुनाश अभ्यास भारतीय सेना की दक्षिण पश्चिमी कमान के द्वारा, साउथ वेस्ट कमांड के द्वारा यह अभ्यास किया गया है। तो भारतीय सेना की दक्षिण पश्चिम कमान ने कब 21 नवंबर 2022 को किस जगह पर? राजस्थान के थार रेगिस्तान में, भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान है, यहाँ पर एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किया है। इस अभ्यास में जमीनी और हवाई युद्धाभ्यास दोनों को शामिल किया गया है। दोस्तों भारतीय सेना की तो जो दक्षिण पश्चिम कमान है कहाँ पर है? तो ये जयपुर में है। और दक्षिण पश्चिम कमान के जनरल ऑफिसर कमांडिंग चीफ हैं लेफ्टिनेंट जनरल ए एस भिंडर। दोस्तों भारत में जितनी भी महत्वपूर्ण कमानें हैं उसका हेडक्वार्टर जान लेते हैं। तो वेस्टर्न कमान का हेडक्वार्टर चंडी मंदिर हरियाणा में है। पूर्वी कमान कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। दक्षिण कमान पुणे महाराष्ट्र में है। उत्तरी कमान जम्मू उधमपुर में है। मध्य कमान लखनऊ यूपी में है। दक्षिण पश्चिम कमान जयपुर राजस्थान में हाल ही में यहाँ पर अभ्यास हुआ है। और सेना प्रशिक्षण कमान शिमला हिमाचल प्रदेश में है। अगला प्रश्न ये रहा, हाल ही में बाट और माप की अंतर्राष्ट्रीय समिति के सदस्य के रूप में किसे चुना गया है?
तो बाप और माप की जो अंतर्राष्ट्रीय समिति के सदस्य चुने गए हैं, यह है वेणुगोपाल अचंता। प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता को बाट और माप की अंतर्राष्ट्रीय समिति का मेंबर बनाया गया है। इसका सत्ताईसवां आम सम्मेलन की जो बैठक है वो 15 से 18 नवंबर 2022 को पेरिस फ्रांस में आयोजित किया गया। अभी कुछ महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट हुए उसे भी डिस्कस करते हैं। हाल ही में भारत के चुनाव आयुक्त बनाए गए इलेक्शन कमिश्नर अरुण गोयल। इसके अलावा chief election commissioner Rajiv Kumar हैं और एक और इलेक्शन कमिश्नर हैं, इनका क्या नाम है? अरुण गोयल नाम है और दूसरे हैं अनूप चंद्र। तो हमारा जो इलेक्शन कमीशन होता है वो तीन सदस्यीय बॉडी होता है। मेटा के न्यू हेड, जो न्यू इंडिया हेड बने हैं, संध्या देवनाथन बने हैं। गौरव द्विवेदी प्रसार भारती के सीईओ बने हैं और आईसीसी के हाल ही में अध्यक्ष बने ग्रेग बार्कले। आज का आखिरी प्रश्न है, अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स को हाल ही में किसने जीता है? तो अबू धाबी के ग्रैंड प्रिक्स को हाल ही में मैक्स वेरस्टेपन ने जीता है। किसने जीता है? मैक्स वेरस्टेपन, नीदरलैंड के प्लेयर हैं मैक्स वेरस्टेपन। फरारी के चार्ल्स लेक्लर्क को दूसरे स्थान पर वो रहे, उनको इन्होंने हराया है। सर्जियो पेरेज तीसरे स्थान पर रहे हैं और सेबेस्टियन वेटल दसवें स्थान पर थे। ये जो दौड़ है सेबेस्टियन वेटल की अंतिम दौड़ थी जिसमें इन्होंने भाग लिया। दोस्तों, Current Affairs की रसमलाई आ गई आप सभी के सामने। 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। भारत की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? तो यह है रोशनी नाडर मल्होत्रा। हाल ही में किस देश को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का एसोसिएट सदस्यता दी गई है? तो तीनों देशों को दी गई उपरोक्त सभी, कंबोडिया, उज्बेकिस्तान, कोटे डी आइवर। हाल ही में बलविंदर सफरी का निधन हो गया, वह कौन थे? तो बलविंदर सफरी गायक थे। किस देश में 300 साल के बाद लूलू रोज नाम का सबसे बड़ा गुलाबी हीरा मिला है? ये अंगोला में मिला है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई को मनाया जाता है। हमारी, हमारी ये लीवर को प्रभावित करता है हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस हेपेटाइटिस वायरस की वजह से होता है। दोस्तों 10 प्रश्न आप सभी के सामने आ गए हैं और 10 में से 10 लाना है आप सभी को। मस्कट किस देश की कैपिटल है? तो मस्कट कैपिटल है ओमान की। बोंगो सागर अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो बोंगो सागर अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है। संगाई उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? मणिपुर राज्य में। केंद्रीय पर्यटन मंत्री हाल ही में कौन है, यानी प्रेजेंट में कौन है? जी किशन रेड्डी हैं। स्मृति ईरानी जी के पास कौन सा मंत्रालय है? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है। अनुराग ठाकुर जी के पास खेल मंत्रालय है। जेसिंडा आर्डन किस देश की प्राइम मिनिस्टर बनी है? तो न्यूजीलैंड की बनी है।
कृष्णा गारू कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो कृष्णा गारू कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो यह एक अभिनेता थे। गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 किसे मिला है? दलाई लामा को। भारतीय सेना की पूर्वी कमान का मुख्यालय कहाँ पर है? कोलकाता में है। ग्रेग बार्कले किस संस्था के अध्यक्ष बनाए गए हैं? तो ये आईसीसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं। सेना दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 15 जनवरी को। दोस्तों 22 नवंबर के Current Affairs का अब यहाँ पर हम रिवीजन करेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा। IFFI Indian film personality of the year award किसे मिला है? तो चिरंजीवी कोनिडेला को। कमेंट बॉक्स पर आपके आंसर रुकने नहीं चाहिए। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया? सिलचर में। जल जीवन मिशन में देश का सबसे शीर्ष रैंक वाला कौन सा जिला बना है? शाहजहांपुर। कासिम जोमार्ट किस देश के फिर से रा-, राष्ट्रपति बने हैं? कजाकिस्तान के। देखिए कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है? अस्ताना है। पहले नूर सुल्तान थी, वापस से बदलकर इसे अस्ताना कर दिया है। विश्व विरासत सप्ताह 2022 कब से कब तक मनाया गया? 19 से 25 नवंबर। 15वीं एशियाई एयर गन चैंपियनशिप में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते? 38। विश्व टेलीविजन दिवस कब मनाया जाता है? 21 नवंबर को मनाया जाता है। फीफा विश्व कप 2022 में उद्घाटन समारोह में भारत की तरफ से कौन शामिल हुए हैं? जगदीप धनखड़ शामिल हुए हैं, जो कि भारत के उपराष्ट्रपति हैं। अमर सरकार पोर्टल किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो अमर सरकार पोर्टल कहाँ पर लॉन्च किया गया? त्रिपुरा में। बंडारू बिल्सन बाबू किस देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो ये कोमोरोस के हाल ही में नए राजदूत नियुक्त किए गए। आज का सवाल है, टाइगर ट्रम्प अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पर देना है। दोस्तों ये होता है Current Affairs खत्म। अब स्टैटिक जीके का पिटारा खुल गया है। 25 प्रश्न आएंगे, 25 प्रश्न सभी विषय से होंगे। आपका 25 प्रश्न का टेस्ट होगा और नई चीजें आप सीखेंगे। भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई? तो भारतीय नेपोलियन थे समुद्रगुप्त, ठीक है, कभी इन्होंने युद्ध नहीं हारा। गुप्त शासकों की सरकारी भाषा क्या है थी? तो ये थी संस्कृत। वायुमंडलीय दाब को मापने का क्या पैमाना है? बैरोमीटर की मदद से नापा जाता है। नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? 1963 में।
मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होती है। रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस का इस्तेमाल किया जाता है? फ्रियॉन का। कौन एक प्रकार का शहरी स्थानीय शासन निकाय नहीं है? तो यह है जिला परिषद। राष्ट्रपति के कार्यकाल की रिक्ति को कितने दिनों में भर देना चाहिए? छह महीने के अंदर। भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? तो आपसे पूछा जाता है भारत की किस नदी को कहा जाता है वृद्ध गंगा? तो यह है गोदावरी, ठीक है। और दक्षिण भारत की गंगा कावेरी को कहा जाता है। भारत के किस राज्य में लोनार झील है? तो ये महाराष्ट्र में है। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन भारत में किस वर्ष किया गया था? 2010 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डब्ल्यू सी बनर्जी। किस देश के मौलिक कर्तव्यों को लिया गया है? तो किस देश से लिया गया है? यूएसएसआर रशिया से। मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? तो यह है केरल। मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? तो ये था चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में। भारत में लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो ये है राष्ट्रपति। अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? कोचिन को। नंदा देवी पर्वत चोटी किस राज्य में है? तो नंदा देवी पर्वत चोटी कहाँ पर है? उत्तराखंड राज्य में है। कंचनजंगा पर्वत चोटी कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? भारत में है। उकाई सिंचाई परियोजना भारत में किस राज्य में है? गुजरात में है, ताप्ती नदी पर। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना 1969 में हुई है। निम्न में से किस प्रकार का कोयला सबसे उच्च कोयला माना जाता है? तो सबसे बेस्ट कोयला है एंथ्रासाइट। सीसा लेड का जो अयस्क है ये क्या है? तो ये है गैलीना। फतेहपुर सीकरी के डैश के द्वारा मुगल साम्राज्य की राजधानी के रूप में स्थापित किया गया अकबर के द्वारा। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो ये था हरिषेण। माड मिट्टी उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के किस भाग में पाई जाती है? ये पूछा जाता है, तो ये पाई जाती है दक्षिणी उत्तरी प्रदेश में, दक्षिण उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। तो साथियों ये था स्टैटिक जीके का पिटारा। कैसा लगा आप लोगों को सेशन ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फेस कैम में जल्दी आऊँगा, फेस में आपको जल्दी दिखूंगा। तब तक के लिए आप सभी इस फॉर्मेट में पढ़ें। मैं बाहर हूँ, आपका करंट अफेयर छूटे ना, इस वजह से मैं कहीं भी रहूँगा, कैसे भी रहूँगा, लेकिन आप तक आपका करंट पहुँचाता रहूँगा। ये राजा का वादा है। तो दोस्तों यदि आप साइंस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैं साइंस बैच भी पढ़ा रहा हूँ।
और दोस्तों Crazy GkTrick application पे बहुत सारे कोर्सेज अभी लॉन्च किए गए हैं। अगर आप इस पे ऑफर लेना चाहते हैं तो आप आर जी सी जी टी का कोड लगाइएगा तो आपको raja gupta C G T, R G C G T इस कोड का यूज़ करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं आर जी सी जी टी का कोड यूज़ करके। ठीक है, बहुत सारे कोर्सेस लॉन्च किए गए हैं। रूट application पर भी हमारे बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल हैं। अगर आप उसे ज्वाइन करते हैं और कोड यूज़ करके आप बहुत सारे फ़ायदे उठा सकते हैं। सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइए। पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe, like कर दीजिएगा, चैनल को शेयर भी कर दीजिएगा और आप हमें फॉलो कर सकते हैं हर जगह। हम हर जगह आपको मिल जाएंगे, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, सभी जगह आपको हम मिल जाएंगे। Thank you friends, मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।